अच्छा, क्या आपने stree 2 फिल्म देख ली है? अगर देख ली है तो सरकटे के आतंक से परिचित होंगे, और अगर नहीं भी देखी है तो भी इस वीडियो में आपको मजा आने वाला है। अपने बचपन में हमने दादी नानी के मुंह से सरकटे की कहानियां जरूर सुनी होंगी और डर के मारे उनसे लिपटे भी होंगे, लेकिन फिल्म में जिस अंदाज में सरकटे को और उसके आतंक को दिखाया गया है वो इतना भयानक, खौफनाक और खतरनाक है कि उसे देखते ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। लेकिन क्या आप सरकटे की असली कहानी जानते हैं? अगर हम ये कहें कि sarkata आज भी है और लोगों में आज भी उसकी दहशत है तो क्या आप विश्वास करेंगे? आप माने या ना माने, लेकिन ये सच है। जिस तरह stree असलियत में थी उसी तरह sarkata भी हकीकत में है। यकीन मानिए, ये असली कहानियां फिल्म से भी खौफनाक और डरावनी है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं फिल्म stree 2 के असली सरकटे और stree की असल stree के बारे में। तो हमारी सलाह है कि आगे बढ़ने से पहले आप अपने दिल को मजबूत कर लीजिए। अगर भूतों और उनकी कहानियों से डरते हैं तो किसी को साथ ले लीजिए और अच्छे से देख लीजिए कि कहीं sarkata आपके आसपास तो नहीं है। अगर आप तैयार हैं तो चलिए हमारे साथ एक बेहद डरावने सफर पर, एक ऐसा सफर जिसमें हर कदम पर डर है, खौफ है, खतरा है। उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल जिले में स्थित है एक बेहद खूबसूरत शहर लैंसडाउन। मसूरी, शिमला और नैनीताल से उकताए टूरिस्ट अब लैंसडाउन का रुख कर रहे हैं। गर्मियों के दिनों में यह शहर टूरिस्ट से भरपूर नजर आता है, लेकिन दिन भर सैलानियों से गुलजार रहने वाला यह खूबसूरत शहर शाम होते ही वीरान हो जाता है। शाम के सात आठ बजते बजते लोग घरों के अंदर कैद हो जाते हैं। यहाँ की सड़कों पर हंसते मुस्कुराते लोगों की जगह पसर जाता है एक खतरनाक सन्नाटा। देवदार और ओक के घने जंगल माहौल को और भयानक बनाते हैं। ये वो वक्त होता है जब यहाँ के कैंट एरिया में कुछ ज्यादा चुस्ती फुर्ती और मुस्तैदी दिखती है। कैंट में अक्सर तमाम फौजियों की ड्यूटी लगी होती है, लेकिन रात का समय उनके लिए बहुत भारी होता है। जब लैंसडाउन के लोग रात के अंधेरे में सो रहे होते हैं तब वहां की रखवाली करता है एक sarkata. जी हाँ, sarkata. वो सफेद घोड़े पर आता है और पूरे शहर की चौकीदारी करता है। ड्यूटी पर मौजूद सिपाहियों पर उसकी खास नजर होती है। अगर कोई सिपाही सोता हुआ मिलता है तो उसकी खैर नहीं होती। वो sarkata ऐसे लापरवाह सिपाहियों के सिर पर मारता है। ये वो कहानी है जो लैंसडाउन के हर घर में दशकों से सुनाई जाती रही है। इस सरकटे के डर की ही वजह से लैंसडाउन में अपराध बिल्कुल भी नहीं होता। कई रिटायर्ड सिपाही अपने अनुभव बताते हैं। उनकी माने तो उन्होंने उस भूत को महसूस किया है। उन्हें रात में न केवल अजीबो गरीब आवाजें सुनाई देती हैं, बल्कि कई बार तो ऐसा भी लगा कि जैसे किसी ने उनके सिर पर मारा हो। लेकिन ये sarkata है कौन और ये घोड़े से ही क्यों चलता है? इसके पीछे की कहानी और भी डरावनी है। 19वीं सदी के आखिरी दशक में एक ब्रिटिश आर्मी ऑफिसर भारत आए थे, जिन्हें लैंसडाउन का कमांडिंग ऑफिसर बनाया गया था। उस अफसर का नाम था डब्ल्यू एच वार्डेल। साल 1901 में उन्हें अफ्रीका में तैनाती दी गई, लेकिन वो जल्द ही फिर से भारत वापस आ गए। साल 1914 से 1918 का समय, जब पूरी दुनिया युद्ध की चपेट में थी, विश्व युद्ध चल रहा था, तभी वार्डेल का बुलावा आ गया। उन्हें ब्रिटिश आर्मी की तरफ से जर्मनी के खिलाफ लड़ने के लिए फ्रांस भेज दिया गया। उनके साथ थे उत्तराखंड के वीर जवान दरबार सिंह नेगी। दरबार सिंह नेगी 39 गढ़वाल राइफल्स की पहली बटालियन में नायक के पद पर तैनात थे। उन्हें और उनकी टुकड़ी को ब्रिटिश सरकार की तरफ से लड़ने के लिए फ्रांस के फेस्टोवर्ड शहर भेजा गया था। उनकी टुकड़ी ने दुश्मनों पर धावा बोल दिया। दोनों तरफ से जबरदस्त गोलाबारी हुई। दरबान सिंह की टुकड़ी के कई साथी घायल हो गए तो कई शहीद हो गए, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। घायल होने के बावजूद अपने अदम्य साहस के बलबूते उन्होंने दुश्मनों के छक्के छुड़ा दिए। बाद में ब्रिटेन का सबसे बड़ा सैन्य सम्मान विक्टोरिया क्रॉस पाने वाले पहले भारतीय बने। British officer W H Wardell भी नायक दरबान सिंह के साथी थे, लेकिन युद्ध में उनकी मौत हो गई। लेकिन हैरानी इस बात की है कि मौत के बाद भी उनकी लाश कभी नहीं मिली। उनकी मौत के बाद ब्रिटिश अखबारों में लिखा गया कि वो एक शेर की तरह लड़े और मारे गए। लोगों का मानना है कि उनके तैनाती लैंसडाउन में होने और अंतिम संस्कार न होने के चलते आज भी उनकी आत्मा यहाँ पर भटकती है। लोगों का दावा है कि जिस रात युद्ध में उनकी मौत हुई, ठीक उसी रात सफेद घोड़े में सवार एक Sarkata अंग्रेज देखा गया था। तभी से उनका वो Sarkata भूत अक्सर लैंसडाउन कैंट के एरिया में दिख जाता है। अब हम आपको एक और सरकटे भूत के बारे में बताने जा रहे हैं। पिछले साल जून की शुरुआत में उड़ीसा के बालासोर में एक भयानक ट्रेन एक्सीडेंट हुआ था। इस ट्रेन हादसे में लगभग 300 लोगों की मौत हो गई थी, वहीं हजारों लोग घायल हो गए थे। जिस जगह पर हादसा हुआ था उसके पास एक स्कूल था। प्रशासन ने उस स्कूल के कुछ कमरों में वो तमाम लाशें रखवा दी थी। कई दिनों तक वो लाशें यूं ही रखी रही। लाशों को हटाए जाने के बाद स्कूल बच्चों के लिए दोबारा से खुला, लेकिन इस बार उनके साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे देख करके बच्चों के होश उड़ गए। असल में स्कूल में तमाम बच्चों को तरह तरह की खौफनाक आवाजें आती और कई बच्चों ने तो सरकटी लाशों को घूमते हुए देखने का भी दावा किया था। आखिरकार बच्चे इतने सहम गए कि उन्होंने स्कूल जाने से ही मना कर दिया और फिर प्रशासन को स्कूल को तोड़वा करके उसे फिर से बनवाना पड़ा। वहीं साल 2021 में महाराष्ट्र के जलगांव जिले के जामनेर तालुका में एक ऐसी अफवाह फैली कि आसपास के तमाम गांव के लोग दहशत में आ गए। दरअसल उस दौरान एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें एक ऐसा भूत देखा गया जो रात के अंधेरे में निकलता था, उल्टे पैर चलता था, जिसका सर भी नहीं था। वीडियो तो वायरल ही हुआ, तमाम लोगों ने उसे देखने की गवाही भी दे दी। देखते ही देखते इलाके में सरकटे भूत की दहशत फैल गई। काफी दिनों तक लोग डर के साय में जीने को मजबूर रहे, लेकिन कुछ लोगों को वीडियो की असलियत पर शक हो गया। उन्हें लगा कि कोई जानबूझकर उन्हें डराने की कोशिश कर रहा है। उन्होंने पुलिस में शिकायत कर दी। पुलिस ने इसकी जांच की और इसके बाद एक ऐसा खुलासा हुआ जिससे इलाके के लोगों के होश उड़ गए। पुलिस ने तीन आरोपियों को पकड़ा जिन्होंने खुलासा किया कि ये वीडियो उन्होंने रात के अंधेरे में एक कार में बैठकर बनाया और उसे एडिट किया था। ऐसा उन लोगों ने लोगों को डराने के लिए किया था। जब हमने भूतों के बारे में खोजने की कोशिश की तो हमें तरह तरह के भूतों के बारे में जानने को मिला। हमें पता चला कि भारतीय लोक कथाओं में एक दुंड भूत की कहानियां बहुत प्राचीन समय से ही चर्चित रही हैं। दुंड भूत ऐसे भूत या आत्माएं होती हैं जिनकी मौत युद्ध के दौरान हो गई होती है। दुंड भूत का सिर कटा हुआ होता है और वो रात के समय घोड़े पर सवार होकर सुनसान जंगलों में भटकता रहता है। उसके एक हाथ में तलवार तो दूसरे हाथ में कटा हुआ सिर होता है। रात के सन्नाटे में जो भी उसे दिखता है वो उसके नाम से पुकारता है और जैसे ही वो आदमी उसके पीछे आता है, दुंड भूत अपनी तलवार से उसका गला काट देता है। ये कहानी काफी हद तक लैंसडाउन के भूत की कहानी से मिलती जुलती है। यानी एक बात तो तय है कि सरकटे की कहानियां ना तो नई हैं और ना ही इकलौती। ऐसी तमाम भूतिया कहानियां भरी पड़ी हैं जिनमें सरकटे भूत का जिक्र किया गया है। निश्चित रूप से फिल्म stree 2 की कहानी असली नहीं है, लेकिन जरूर समाज में फैली तमाम तरह की ऐसी ही अफवाहों से प्रेरित होगी। Sarkata की कहानी भी इन्हीं सुनी सुनाई कहानियों से बुनी हुई लगती है। अगर stree 2 सरकटे के आतंक पर आधारित है तो stree पार्ट 1 की कहानी भी कम डरावनी और खौफनाक नहीं है। बात है साल 1990 की। उस दौरान बेंगलुरु के कुछ इलाकों में एक ऐसी स्त्री की अफवाह फैली थी जिसने वहां के मर्दों का जीना दुश्वार कर दिया था। रात के अंधेरे में जब गलियां सुनसान हो जाया करती थी तब वहां पर एक स्त्री आती, वो दरवाजा खटखटाती और मीठी आवाज में घर के मर्द को पुकारती। वो आवाज घर में मौजूद मर्द की बहन या फिर उसकी माँ की हुआ करती थी। मर्द जैसे ही दरवाजा खोलता वो स्त्री उसे दबोच लेती और फिर उसे अपने साथ ले जाती और दरवाजे पर छोड़ जाती उस मर्द के कपड़े। वो मर्द कभी भी घर वापस नहीं लौटता था क्योंकि उसे वो स्त्री अपना शिकार बना लिया करती थी। उस दौरान वहां पर ऐसी तमाम घटनाएं घटी, कितने मर्द उस स्त्री का शिकार हो गए। आखिरकार वहां के मर्द इतनी दहशत में आ गए कि रातों को घर से निकलना ही बंद कर दिया। शाम होते ही वो घरों में कैद हो जाया करते। लेकिन कब तक उस चुड़ैल के साय में घुट घुट करके कब तक जीते। आखिरकार वहां के लोगों ने उस चुड़ैल से बचने की एक तरकीब ढूंढ निकाली और वो तरकीब थी नालेबा। जी हाँ, नालेबा। नालेबा एक कन्नड़ शब्द है जिसका अर्थ है कल आना। उस इलाके के लोगों ने अपने घरों की दीवारों पर नालेबा लिखना शुरू कर दिया, जिससे पढ़ करके वो चुड़ैल बिना दरवाजा खटखटाए या आवाज लगाए ही वहां से निकल जाती थी। हालांकि धीरे धीरे अफवाह कमजोर पड़ गई, लेकिन आज भी बेंगलुरु के तमाम इलाकों में स्त्री की कहानियां सुनाई जा सकती हैं। आज भी बेंगलुरु के तमाम इलाकों में 1 अप्रैल को नालेबा डे मनाया जाता है। हालांकि फिल्म के डायरेक्टर अमर कौशिक इस फिल्म के किसी एक घटना पर आधारित होने से साफ इनकार करते हैं। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि फिल्म की कहानी सिर्फ एक घटना पर नहीं बल्कि देश में अफवाहों पर आधारित है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।